हेलो दोस्तों मैं हूँ सना खान विल्कम है आपका मेरे योटुब चैनल सना आयुवएदा पर मैं फिर हाजिर हूँ आपके सामने क्यों नियो विडियो लेकर दो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं डिटॉक्स वाटर के उपर जैसे कि आपको विडियो में दिखाई दे र की मदद करता है तो सबस्ते पहले हम बात कर लेते हैं कि ये डिटॉक्स वाटर हे क्या जिस पानी में ताजे फल थाय सब्जाई यह जरू पुटियो को मिलाकर बनाया गया जो पानी होता है उसको हम डिटॉक्स वाटर कहते है यह ना केबल आपकी सरीर से टॉकसिंग चीजओ को निकालने में मदद करता है बलकि एक या दो पॉंड हामफुल चीजओं को निकालने में भी आपकी help करता है detox पानी को फलो से भड़ा हुआ पानी भी कहा जाता है अब बात करते हैं दोस्तों detox water आपकी weight lose में आपकी मदद कैसे करता है तो boost metabolism यानि detox water आपके metabolism को increase करता है जिससे आपका वजन तेजी से और अच्छे तरीके से कम लगती है इसमें calorie भी बहुत कम होती है यह एकदम fat free होता है तो यह आपकी अगर harmful calding जो आप पीते हो sugar वाली उसकी जगे के जगे पे अगर आप इसे यूज करोगे तो आपको इससे काफी benefit होने वाला है और सबसे अच्छी बात यह आपकी पाचन को अच्छा करता है जिससे आपका खाना अच्छे से digest होता है यानि पाचन तंतर इससे काफी increase होता है और याद रहे दोस्तों यह पाचन तंतर अच्छा होना बजन खटाने के लिए काफी important है तो दोस्तों अब हम यह बात कर लेते हैं कि यह detox water घर में आप कैसे और किस तरीके से बना सकते हैं तो मैं अब आपको बता देती हूँ इसे मैंने कैसे बनाया है तो यहाँ पे detox water बनाने के लिए मैं सबसे पहले लेने वाली हूँ करी पत्ता यह मेरे सूखा करी पता है अगर आपके पास fresh है तो आप यहाँ पे fresh भी use कर सकते हो अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ खीरा जिसे मैंने slide में काट लिया है जैसा आपको दिख रहा है वीडियो में सैम ऐसे ही आपको खीरे को काट लेना है अच्छे से दो लेना है पेले फिर उसके बाद इसे काटना है फिर इसका use करना है तो आप यहाँ पे चाहो तो कुछ और भी use कर सकते हो यहाँ पे वैस 된 के fruit यूज कर रही हूँ आप अपनी पसंद के भी use कर सकते हो अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ यह औरेंज यानि मौसमी है लेकिन इसका कलर आपको अलग नजर आ रहा है क्योंकि यह कैमरे की वज़े से हो रहा है ठीक है अब मैं यहां पर ले रही हो लेमन को मैंने स्लाइड में काड़ लिया है और यहां पर मैं लेमन का यूज़ करने वाली हो उसके बाद मैं यहां पर अदरग को बारिक करना है ताकि जो इसका मुष्चर है वो पानी में अच्छे से आ सके और इसका वेनेफिट हमें मिल सके याद रहें आप डिटोक्स वाटर में फ्रूट कोई भी डाल सकता है लेकिन यह अदरग जो होती है उसे जरूर डालें क्योंकि आपकी हेल्थ के लिए काफी बेनेफिट होती है तो अब मैं यहां पर ले लिया है मैंने जग्ञी कांश के ज़र का यूज्श कर रहे हूं अब एक की कि बना रहे ह्एं तो लोकेंग की वज़े से जार में टाल सकते हो अपने में पानी बान डाल सकते हो तो मैं इसे सजा लेती हूँ जब तक यह देखें मैंने इसमें खीरे भी डाल दिया है और बेड़ने में चाहिए यानि एक खीरा पूरा लिया है मैंने आप है तो दोसे डेटॉक्स वार्ड काफी अच्छा होता है इसे बनाईएगा जरूर और इसका वेनफिट उठाईएगा और वेट लूज में आपका काफी अच्छे तरीके साब की मदद करता है यानि यह भी नहीं कि आपको इसका पानी की जगे पर इसे यूज कर सकते हो मोओ है जैसे कि सुभा और सुभा भूपेस्ज और थ कर देना है फिर बिख में इक नपानी या जाएगा मैं पहले बता 죄송 एक लीट ब्स हलिकोंग हम IPO हो निदा अलकर इन डिन dhe फ्रीज में रखिए और दूसरी दिन जब इसका जो रफिस बचेगा यानि जो भी बचेगा आप उसमें फिर पानी डाले यानि इस जग से जो आज में बना रही हूं इससे आपका तीन जग पानी बन जाएगा यह फर्स्ट जो हमने बनाया देखी मैंने इसमें पानी डाल द तो दोस्तों यह देखिए हमारे डीटॉक्स वाटर तयार है लेकिन अभी पीने के लिए शेटी नहीं है इसे में फ्रीज में रख दूँगी फिस सुभा में इसका यूज करूँगी तो आपको भी यही करना है फ्रीज में रखिए उस सुभा यूज कीजिए और एक जग क आपको एक दिन में खतम कर देना है फिर दूसरे फिर जो बचे गारा आथ को उसमें फिर पानी डालिए यानि इससे तीन जलग पानी आपका बन जाएगा लेकिन तीन से ज्यादा मत बनाईएगा उसके बाद आप इसे फेक देना या फेक मत आप इसे ऐसा करना मिक्सी में पीस ना अपने बालो पर अपने चेहरे पर लगा लेना क्योंकि जो भी चीज़ें हमने इसमें मिलाई है ना वह काफी अच्छी होती है हमारी बालो के लिए भी स्कीन के लिए भी तो फेकने से अच्छा है इसका इस्तिमार कर लिया जाए इसलिए मैं आपको बता रही हूँ आप इसे फेस या हैड पर लगा सकते हैं तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंड कहिके जरूर बताइएगा मैं आपको मिलूंगी नेस्ट वीडियो में जब तक कि लिए अपना ख्यार रखे और अपनी दुआओं में मुझे याद रखे और दोस्त लोंग हैर पर तो मैंने बहुत सारी वीडियो बनाई हैं आप जाके उसे फोलू कीजिए और उसका वैनर फेड उठाइए मैंने अलग अलग वीडियो बनाई है और इंशालला आगे भी मैं बहुत सारी वीडियो लेके आऊंगी लेगिन आपको भीजिश टॉपिक पर